नमस्कार, स्वागत है आपका NewsroomPost में। मैं हूं आपके साथ रोशनी सिंह। दुनिया भर में भारी तबाही मचाने वाले coronavirus की उत्पत्ति आखिर कहां से हुई थी? पिछले 3 साल से इस सवाल का जवाब तलाशने की कोशिश चल रही है। इस बीच खबर है कि america ऊर्जा विभाग ने अपनी एक report में इस बात की प्रबल संभावना जताई है कि covid-19 महामारी किसी प्रयोगशाला से हुई लीक का नतीजा हो सकती है। वॉल स्ट्रीट जर्नल ने अपनी report में यह जानकारी देते हुए बताया है कि व्हाइट हाउस और america संसद के प्रमुख सदस्यों को सौंपी गई एक खुफिया report में यह संभावना जताई गई है। report के मुताबिक ऊर्जा विभाग ने पहले इस वायरस की उत्पत्ति को लेकर अब नेशनल intelligence के निर्देशक एवरिल हेंस के कार्यालय द्वारा 2021 के दस्तावेज के अपडेट में ये नई जानकारी दी गई है। ये नई report इस बात पर प्रकाश डालती है कि महामारी की उत्पत्ति के बारे में खुफिया समुदाय के अलग-अलग हिस्से निर्णयों पर कैसे पहुंचे हैं। ऊर्जा विभाग के अब इस मामले में FBI की राय से सहमत हो गया है कि चीनी प्रयोगशाला में दुर्घटना के कारण वायरस फैलने की संभावना है। यहाँ अभी बता दें कि राष्ट्रीय खुफिया पैनल सहित 4 अन्य एजेंसी का मानना है कि coronavirus की उत्पत्ति प्राकृतिक रूप से हुई, जबकि 2 एजेंसियां इस मामले में किसी भी नतीजे पर नहीं पहुंच सकी हैं। report के मुताबिक ऊर्जा विभाग का ये निष्कर्ष नई खुफिया जानकारी का परिणाम है। report में कहा गया है कि ये इसलिए बेहद महत्वपूर्ण है क्योंकि एजेंसियों के पास काफ़ी वैज्ञानिक विशेषताएं और अमेरिकी राष्ट्र प्रयोगशालाएं के नेटवर्क की देखभाल करती हैं, जिसमें से कुछ उन्नत जैविक अनुसंधान करती हैं। इस गोपनीय report को पढ़ने वाले लोगों के अनुसार ऊर्जा विभाग ने कम आत्मविश्वास के साथ अपना निष्कर्ष दिया। वहीं FBI वर्ष 2021 की अपनी एक report में इस निष्कर्ष पर पहुंची। कोरोना महामारी एक प्रयोगशाला रिसाव का परिणाम थी। एजेंसी ने हालांकि अपने निष्कर्ष के पीछे कोई ठोस सबूत नहीं दिया था, लेकिन उसका कहना है कि वो अपने निष्कर्ष पर अब भी कायम है। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर जरूर करें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब करें।